हेलो बच्चों, welcome to ganitank। कैसे हैं आप सब लोग? How are you all? Finally provisional merit list आ गया। बहुत सारे अलग-अलग रैंक हमें मिल रहे हैं। काफी क्वेश्चंस हमारे दिमाग में कि सर कौन सा college मिलेगा, क्या होगा, कितना इंक्रीज हुआ है, कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है जिन्होंने अप्लाई किया है, क्या-क्या हो सकता है आगे, college लिस्ट में कैसे कैसे फर्क पड़ेगा, सब कुछ डिस्कस करूंगा आज के इस सेशन में। बच्चों इसे अच्छे से बहुत आराम से सुनना, क्योंकि मैं बहुत अच्छा एनालिसिस लेकर आया हूं, काफी काम आएगा आपके आगे के प्रोसेस में, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले जो भी आपके क्वेश्चंस हैं वन बाय वन मैं सॉर्ट करता हूं। और पहला क्वेश्चन बहुत बच्चों का ये था कि सर इतने सारे रैंक, पीसीएम का भी रैंक है, पीसीबी का भी रैंक है, कौन सा कंसीडर करूं, विच रैंक टू कंसीडर। पहले क्वेश्चन का सरल आंसर देता हूं कि बच्चा लोग ये जो सबसे ऊपर रैंक है ना, ये वाला, अगर आप महाराष्ट्र कैंडिडेट हो तो ये आपको लेना है, सबसे ऊपर वाला PCM state general merit number, सबसे काम का यही होगा। क्यों सर? सर मेरा टीएफडब्ल्यूएस का बहुत कम है, मेरा ईडब्ल्यूएस का रैंक बहुत कम है, मेरा कैटेगरी का रैंक कम है, मैं वो नहीं ले सकता क्या? जितने भी कट ऑफ होते हैं ना, जितने भी cut off CET cell provide करता है, वो सारे इस रैंक के बेसिस पर होता है। बच्चों फिर मैं कहता हूं कि हमें जितने कट ऑफ, जितना डेटा मिलता है वो सारा जनरल मेरिट नंबर के हिसाब से मिलता है, एनालिसिस करने में आसान हो जाता है हमारे लिए। तो सर फिर बाकी रैंक देते ही क्यों है? अरे वो, वो सहूलियत के लिए कि इस कैटेगरी में कितने लोग हैं, आपका क्या नंबर है, यूनिवर्सिटी का क्या नंबर है, अदर देन यूनिवर्सिटी का क्या, बहुत कुछ होता है, आपको उन सब की चिंता नहीं करनी है। नहीं देते तब भी अच्छा हो जाता, राइट, लेकिन ठीक है अब दिया है आप ये रखिए। और सर पीसीबी का क्या? वो ऐसी बात है कि कुछ पीसीबी के स्ट्रीम्स आप पीसीएम वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग हो गया या कुछ ऐसी चीजें हैं, तो वो दिखाने के लिए है ना, यहाँ पीसीबी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और पीसीएम वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, तो वो दिखाने के लिए यहाँ पे ना कुछ दिया हुआ है। लेकिन अगर हम सिर्फ इंजीनियरिंग कर रहे हैं और हमारी वो नॉर्मल इंजीनियरिंग ब्रांचेस जो C S I T, A I M L, A I D S, E N T C, electrical, यही सब हमारे दिमाग में, मैकेनिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन वगैरह वगैरह, तो भाई साहब हमारे लिए ये रैंक इंपॉर्टेंट है। और अगर आप जेईई मेंस के थ्रू अप्लाई कर रहे हो तो ये all India merit number important है, ठीक है। तो दो रैंक इंपॉर्टेंट है। I am sure मैंने पहले क्वेश्चन का आंसर आपका कर दिया, करा कि नहीं, है ना। ये दो रैंक है ना, ये general state merit and PCM all India, ठीक है, ये दो रैंक आपको देखने हैं। सर इसके आगे ये लिखा है वो लिखा है, इसके लिए मैंने अलग से एक video डाला था Provisional Merit List का, वो देखना आप, ठीक है। तो इसको आप कंसिडर ही मत करिए, ये आपके दो रैंक्स होंगे जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है बच्चा लोग। चलो पहला क्वेश्चन तो आंसर कर दिया सर। दूसरी बात, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या आपने ये सब किया? आपने Provisional Merit List डाउनलोड करी, उसके बाद ये सारी इंफॉर्मेशन चेक करी क्या?
सारी इंफॉर्मेशन चेक करनी है सर, कौन सी कौन सी इंफॉर्मेशन चेक करनी है थोड़ा और बता दीजिए। चलिए मैं कह रहा हूं आपको ये सारी इंफॉर्मेशन है ना बच्चा लोग, ये सारा इंफॉर्मेशन आपने चेक किया है क्या कि यहाँ पे आपका कैंडिडेचर टाइप, कैटेगरी, अप्लाई, ये जो भी है सारी डिटेल्स, ये सब सही होनी चाहिए, मार्क्स वगैरह वगैरह सब सही होना चाहिए। ये चल जाता है कि सर 73.44 लिखा है, 74 होना चाहिए था, 74.12 होना चाहिए था, 74 है, उतना ठीक है, लेकिन बाकी ओवरऑल ओवरऑल यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन है वो सब सही होनी चाहिए। इन केस आपको लगता है कोई भी दिक्कत हो किसी भी इंफॉर्मेशन में कि सर मेरा कैटेगरी जो है वो ओपन दिखा रहा है, ओबीसी होना चाहिए था, सर मैं ईडब्ल्यूएस के लिए अप्लाई किया, यस होना चाहिए, नो हो रहा है, जो भी होगा यहाँ पे, हाँ सर कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसे कहते हैं रेज ग्रीवियंस। आपको ग्रीवियंस रेज करना होगा और यहाँ पे दिया हुआ है भाई साहब, यहाँ पे दिया हुआ है स्टेप्स इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन में कि in case of physical scrutiny, अगर आपने फिजिकल स्क्रूटिनी किया हो तो उसी सेंटर में जाइए, हाथों हाथ कर लीजिए अप टू सिक्स, मतलब कल शाम को पांच बजे तक ही होगा ये। और अगर आपने ई स्क्रूटिनी मोड में किया हो, राइट, तो ई स्क्रूटिनी मोड में किया हो तो आप ऑनलाइन लॉग इन करेंगे, लॉग इन करने के बाद में आपको वहां पे दिखेगा रेज ग्रीवियंस का ऑप्शन, राइट, रेज ग्रीवियंस करना है और फटाफट फटाफट जो भी आपको चेंजेस करवाने हैं वो करने हैं। या लिखा है after approved grievance the application of such candidate shall be unlock to the candidate in his or login, okay, for rectification candidate shall ensure that information shown on the provisional merit details, वो जो with name, qualifying marks, category, gender, reservation, special reservation made by himself herself are found to be correct. मतलब ये सारी इंफॉर्मेशन आपकी करेक्ट होनी चाहिए, ये आपको मेक श्योर करना है। अगर अभी तक चेक नहीं किया तो अभी चेक कर लीजिए कि ऊपर की सारी इंफॉर्मेशन, ये पूरी इंफॉर्मेशन आपकी एकदम तगड़ी होनी चाहिए, एकदम सही होनी चाहिए। और प्रॉब्लम है तो आसपास के एफसी सेंटर पे, एससी सेंटर पे या फिर ऑनलाइन कर सकते हो, ठीक है। कैसे करना है, क्या करना है, I am sure आपको पता है, लॉगिन करके सब दिख जाता है, रेज ग्रीवेंसेस आता है राइट साइड में, ठीक है। चलो बच्चा लोग बहुत बहुत बढ़िया है ना सर, बहुत अच्छे। चलिए अच्छा, विद दिस क्या आपको पता है मैं एनालिसिस लेकर आया हूं, जो एनालिसिस का आप वेट कर रहे हो ना बस वही बताने वाला हूं। बहुत डेटा एनालाइज किया है, काफी टाइम लगाया है, बहुत अच्छे से बहुत अच्छे से एफर्ट दिया है मैंने, ओके। लेकिन उसके पहले क्या आपको पता है इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स हमने शुरू कर दिया, एक एक यूनिट हो भी गया है, लाइव भी आने वाला हूँ अगले हफ्ते से, लाइव भी पढ़ेंगे हम, फटाफट ज्वाइन कर लो। फिर कौन सा करना है सर, जो मन में आ रहा है, जो लग रहा है मिलेगा हमें, अब तो और क्लैरिटी होगी ना क्या मिलेगा हमें, राइट। तो देख लो और ज्वाइन कर लो फटाफट फटाफट, इस हफ्ते आप ज्वाइन कर लो, लाइव सेशंस भी हम शुरू करने वाले हैं। यस सर, हु हा हु हा। चलिए वेरी गुड वेरी नाइस। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज, अच्छा सबसे पहली बात, ये डेटा कहाँ से आया सर? ये जो डेटा आया ना आपको पता है सीईटी की वेबसाइट पर है ना, डाउनलोड्स में, सीईटी की वेबसाइट पर डाउनलोड में सारी चीजें दी हुई है, आपने देखी नहीं होगी तो। Provisional Merit List सबकी दी है, सबकी, जितने लोग हैं, एक लाख बहत्तर हजार स्टूडेंट्स कुछ है, हाँ, उनका सबका दिया हुआ है ना, आपका सबका रैंक उसमें है, नाम भी उसमें है, ऑल इंडिया का भी सबका दिया हुआ है। तो ये दोनों डाउनलोड की मैंने और मैंने एनालाइज करा, लास्ट ईयर भी किया था, इस साल भी करा है और हर साल करता हूँ। और मैंने पहले प्रिडिक्ट भी किया था और पता है मेरे प्रिडिक्शन बहुत ज्यादा एक्यूरेट है। जो मैंने स्टार्टिंग में प्रिडिक्ट किया था, पीछे जाके मेरा एक वीडियो देखेंगे ना कि रैंक वर्सेस परसेंटाइल का प्रिडिक्शन, आप खुद कहोगे कि बहुत एक्यूरेट, बहुत एक्यूरेट था। यस, तो ये अच्छी बात है, होना भी चाहिए सर, है ना, इतना तो हमें एक्सपीरियंस है और इतना होना भी चाहिए हमारा। तो देखिए मैं यहाँ पर है ना रैंक एनालिसिस लेकर आया, ठीक है। तो ये परसेंटाइल वर्सेस रैंक, मतलब कितने परसेंटाइल पे लास्ट ईयर कौन सा रैंक था और इस साल कौन सा है, थोड़ा एनालाइज करिए। 99.91, 99.91 जो है ना बच्चा, लास्ट ईयर 151 रैंक था, इस बार 220 रैंक आया है। मतलब सर बाप रे बहुत डिफिकल्ट हुआ। जो ऊपर के बच्चे हैं है ना भाई साहब, सीओईपी सीएस मिलने वाला था, अरे भाई हो सकता है एक COLLEGE पीछे आना पड़े, एक ब्रांच पीछे आना पड़े। देखो है ना 99.91 पे बहुत तगड़ा 69 बच्चे इंक्रीज हुए। ये क्यों? नंबर ऑफ शिफ्ट्स बढ़ गए थे, शिफ्ट्स बढ़ गए थे तो अपने आप 99.9 100 परसेंटाइल वाले बच्चे बढ़ जाएंगे। यस, फिर उसके बाद 99.51 पे देखिए है ना, लास्ट ईयर कितना था 1136, इस बार है 1254, 118 लोग का इंक्रीज हुआ है। 99 अगर हम देखें तो 2400 के आसपास था, इस बार 2740 के आसपास है, राइट। तीन सौ साढ़े तीन सौ लोग बढ़ गए हैं, एक परसेंटाइल में तीन सौ साढ़े तीन सौ का काउंट बढ़ चुका है। फिर आप 98 के आसपास देखेंगे, देखिए 700 का काउंट बढ़ा है, राइट। ऐसे करते करते आप देखेंगे 95 के इसमें 2000 के आसपास नंबर बढ़े हैं। 90 परसेंटाइल में अराउंड 3000 बच्चे बढ़ गए हैं, राइट। जो लास्ट ईयर 26,000 के अराउंड था, अब ये 29,000 के अराउंड रैंक होगा। इसका क्या इफेक्ट आएगा सर मेरे COLLEGE लिस्ट पे, बताता हूँ धीरे धीरे, ठीक है। ऐसे करते करते जाएंगे नीचे देखिए 60 परसेंटाइल, 60 परसेंटाइल लास्ट ईयर 83,000 रैंक था, इस बार 1 लाख के आसपास रैंक है, 17,000 से रैंक बढ़ा है। और ओवरऑल काउंट भी जो है, अगर आप ध्यान दे रहे हो, ओवरऑल काउंट लास्ट ईयर कितने बच्चों ने ये दिया, फॉर्म भरा था, एग्जाम तो 3-4 लाख बच्चे देते हैं, फॉर्म भर के वेरीफाई करके कौन यहाँ तक पहुंचते हैं, तो 1,42,000 थे, इस बार 1,78,000 के अराउंड है। 35-36,000 बच्चे इंक्रीज हुए हैं इस साल, 35-36,000 बच्चों ने ज्यादा फॉर्म भरा है इस साल, राइट। तो यस, तो इस कारण परसेंटाइल का भी जो है फर्क पड़ना ही था, ठीक है बच्चों। तो ये हुआ परसेंटाइल कि कितने परसेंटाइल पे कौन सी रैंक आएगी। लेकिन और बेटर एनालाइज करने चला मैं, और ये मेरा और तगड़ा एनालिसिस है, और कि कौन सी रैंक पे कितने कितने परसेंटाइल थे विद इन 2 इयर्स। 1000 रैंक लास्ट ईयर जो आया था वो 99.55 पे था, इस बार 99.59 पर है, राइट। फिर 2500 रैंक देखिए 99.0028 और 99.1049 है। 5000 का देखेंगे 98.07 और यहाँ 98.28 है, मतलब कितने परसेंटाइल का इंक्रीज ऐसे। फिर उसके बाद आप देखो 10,000 रैंक 96.06 है, यहाँ पे 96.6898 है, राइट। तो आप देखेंगे 20,000 रैंक 91.88 पे था, इस बार 93.33 पे है, डेढ़ परसेंटाइल का जंप हो गया है यहाँ पे। 40,000 रैंक राइट ढाई तीन परसेंटाइल के आसपास का जंप है। 50,000 रैंक चार साढ़े चार परसेंटाइल के आसपास का जंप है। 70,000 सिक्स, सिक्स पॉइंट फाइव परसेंटाइल के आसपास का जंप है। 1 लाख के आसपास जो रैंक है वो 13 परसेंटाइल के। इसका मतलब ये हुआ, एग्जाम्पल के तौर पे अगर मेरा एग्जाम्पल ले रहा हूं बच्चा, अगर मेरा 17,000 रैंक आया है तो मुझे college लिस्ट बनाते वक्त क्या ध्यान देना पड़ेगा कि मुझे लास्ट परसेंटाइल, लास्ट ईयर की जो परसेंटाइल है एग्जैक्टली सेम परसेंटाइल वाला COLLEGE मिलेगा क्या? नहीं। कितना जंप करना पड़ेगा? 17,000 कहाँ है भाई? यहां पर है। तो मुझे डेढ़ परसेंटाइल का डिफरेंस लेकर चलना पड़ेगा। Please understand this logic, please understand this logic कि मैं सोच रहा था मेरा 17,000 रैंक है, लास्ट ईयर मुझे लग रहा था कि 92 परसेंटाइल आया है, है ना, तो 92 वाला COLLEGE मिल जाएगा। नहीं, डेढ़ परसेंटाइल का डिफरेंस मतलब 93.5 वाला देखना है आपको। अगर मेरा रैंक 50,000 है, राइट, अगर मेरा इस साल रैंक 50,000 है, इस साल रैंक 50,000 है, तो लास्ट ईयर जो COLLEGE मिल रहा है मुझे मेरे रैंक पर, है ना, आप समझ रहे हो, 4.2% का उसमें डिफरेंस आना चाहिए। मतलब 50,000 पे लास्ट ईयर 78 वाले को मिल गया था, इस बार 82, 82 परसेंटाइल जिसका है ना उसको लास्ट ईयर का 78 वाला COLLEGE मिलेगा। सिंपल, 82 परसेंटाइल या फिर 50,000 रैंक है ना, समझ रहे हो बेटा? यस, तो उसको 78 वाला COLLEGE मिलेगा। हाँ, मतलब कि आप अगर परसेंटाइल के रिस्पेक्ट में बात करते हो तो चार साढ़े चार परसेंटाइल का यहाँ फर्क पड़ने वाला है, और नीचे नीचे जैसे जाओगे आगे बहुत मतलब इंक्रीज होगा। आप, आपने क्योंकि इतने दिनों से परसेंटाइल के रिस्पेक्ट में बात करी है, सर मेरा 98 परसेंटाइल है, मुझे वो COLLEGE 98 वाला मिलेगा क्या? आप देखो 98 वाले को 98 वाला मिलेगा क्या? नहीं, उसको 98.2 चाहिए होगा, 0.2 0.3 का डिफरेंस आ चुका है। I am sure आपको समझा होगा। प्लीज कमेंट में करके बताइए कि हाँ सर ये समझ रहा है आप क्या कहना चाह रहे हो, तो मुझे भी अच्छा लगता है पता करने के लिए यार, ultimately I am a teacher right, मुझे लगता है ना कि यार आपको समझाया नहीं, ठीक है, पक्का है ना। तो है ना तगड़ा एनालिसिस कि आप अगर परसेंटाइल के रिस्पेक्ट में सोचते हो तो कैसे सोचना है आपको। अगर आप 98 99 की तरफ हो तो 0.2 का फर्क लेना है, अगर आप 90s के अराउंड हो तो आपको डेढ़ परसेंटाइल के आसपास का फर्क पकड़ना है, और अगर आप नीचे हो तो आपको चार साढ़े चार पाँच छह परसेंटाइल का भी फर्क सोचना है, है ना भाई साहब, ये सोचकर ही चलना है। ओके, तो ये है हमारा एनालिसिस। और बच्चा लोग इतने तगड़े तगड़े एनालिसिस के बाद हम college लिस्ट बनाते हैं, और इतने सारे रिक्वेस्ट है मुझे, बहुत मैसेजेस आ रहे हैं कि सर अभी भी काउंसलिंग ले सकते हैं क्या? तो सिर्फ और सिर्फ आपके रिक्वेस्ट पे मैं एक दिन के लिए ओपन कर रहा हूं, है ना, अगर आप चाहो एक दिन के लिए सिर्फ 30 admissions, we are going to take only 30 admissions. अगर कोई आना चाहिए वो भी सिर्फ प्रीमियम में, तो प्रीमियम batch आप ले सकते हो, और वो भी सिर्फ 30 और वो भी एक दिन के लिए। अगर आप चाहो तो फटाफट एनरोल कर सकते हो, ganitank में ले सकते हो, ठीक है। ओके, वैसे हमको नहीं लेना था, लेकिन इतने रिक्वेस्ट और इतनी मैसेजेस है कि हाँ मुझे लग रहा है भाई चलो, है ना, कर लेते हैं थोड़ा बहुत, ओके मैनेज हो जाएगा। अब यही अगर ऑल इंडिया के लिए देखें, है ना सर, मैंने, मैंने जेईई मेंस के लिए देखना है, तो जेईई मेंस के लिए अगर आप देखें, क्योंकि सारे कॉलेजेस की एडमिशन हो चुकी है जो जेईई के थ्रू होती है, तो यहाँ पर इफेक्ट आपको इतना नहीं दिखेगा। मतलब सीईटी सबसे लेट चल रहा है ना, तो अगर आप देखो तो शायद वहां के बच्चों ने यहाँ अप्लाई नहीं किया क्योंकि उन्होंने अपने अपने COLLEGE ले लिए है। तो अगर आप पहले 1000 रैंक देखो, लास्ट ईयर 98.3 पे था, इस बार 98.25 पे है, डिक्रीज हुआ है।
हाँ, मतलब पहले थाउजेंड रैंक में यहाँ पे परसेंटाइल डिक्रीज हुआ है, अच्छे बच्चों ने COLLEGE में एडमिशन ले लिया है, यहाँ अप्लाई नहीं किया है। वैसे आगे भी आप देखोगे 2500 पे यहाँ पे पॉइंट वन का फर्क, 5000 के अराउंड है अगर रैंक तो पॉइंट फाइव का फर्क, पॉइंट सिक्स का फर्क, तो आपका रैंक किसके अराउंड है अकॉर्डिंगली यहाँ पे कितने परसेंटाइल का आपको ड्रॉप लेना पड़ेगा, कितने परसेंटाइल का आपको डिफरेंस देखना पड़ेगा, ये समझना है। ठीक है बच्चों, तो ये एनालिसिस है कि अच्छे से आप स्क्रीनशॉट वगैरह निकाल लो, रखो अपने पास, या फिर अपनी रैंक को लेकर समझ जाओ कि कितना परसेंटाइल नीचे देखना है आपको। COLLEGE लिस्ट बनाते वक्त हेल्प करेगा ना आपको ये, ठीक है। तो क्या इफेक्ट होगा सर COLLEGE लिस्ट पे, डेटा को देखते हैं और समझते हैं कि इफेक्ट क्या होगा। इफेक्ट ये होगा कि जैसे मैंने कहा नाइनटीज के अराउंड, हाँ, अगर मैं, अगर मैं समझूं कि मेरा नाइनटी, नाइंटी थ्री परसेंटाइल है फॉर एग्जाम्पल, तो 93 परसेंटाइल पे आप देखो यहाँ पे क्या मिल रहा है। अगर ये देखें तो सर वुमेन्स का, अगर मैं लड़की आपको पकड़ूं तो सर वुमेन्स का सीएस मिल रहा है, लेकिन अब वो नहीं मिलेगा, डेढ़ परसेंटाइल नीचे वाला COLLEGE देखना है। 93 वाला बच्चा जो है वो 91, 91.5 वाला COLLEGE देखेगा, तो आप देख सकते हो सीएस की जगह आईटी मिलेगा या एक COLLEGE नीचे का सीएस मिलेगा, है ना। इस तरह कुछ कुछ सोचना है आपको, राइट। अगर मेरा आप समझ लो 94 है तो डेढ़ परसेंटाइल नीचे देखना है सर, तो 94 में मुझे सी अगर का कंप्यूटर मिल रहा था, लेकिन अब, अब सेम परसेंटाइल वाले को सेम COLLEGE ना मिलता हुआ डेढ़ परसेंटाइल नीचे का देखना है। तो मतलब लास्ट ईयर 92 पे क्या मिला था, उसका आईटी मिला था या किसी और का है ना कंप्यूटर मिला था। तो इस तरह आपको एक COLLEGE ऊपर नीचे का या फिर उसी COLLEGE में ब्रांच सीएस की जगह आईटी, आईटी की जगह एआईडीएस, ऐसे कुछ हो सकता है, राइट। तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है डेटा को समझना और उस पर इंटरप्रीट करना, राइट। तो देखिए मैं आपके लिए थोड़े कंक्लूजन्स, थोड़े इफेक्ट बताने की कोशिश करूंगा, समराइज करता हूँ पूरे सेशन को, आप समझिए। और भाई साहब पसंद आया तो प्लीज लाइक करिए, कमेंट भी करिए, मोटिवेट करिए हम लोगों को, ताकि मैं ऐसा ही अच्छा अच्छा कंटेंट और ला पाऊँ आपके लिए, राइट। तो फटाफट लाइक शेयर तो करते रहिए आप, है ना। तो क्या इफेक्ट रहेगा कि you might get lower college, you might get lower branch in the same college, या एक या दो COLLEGE नीचे स्लिप हो सकता है आपका, जो COLLEGE जिसमें आप सोच रहे थे मिलेगा, एक आध COLLEGE नीचे आ सकता है, डिपेंड करता है आप कौन से परसेंटाइल की तरफ हो। अगर नीचे की परसेंटाइल पे हो तो दो तीन COLLEGE नीचे आ सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद में लेकिन एक अच्छी बात ये भी है, गुड न्यूज ये भी है हमारे लिए कि बहुत सारे COLLEGE में ब्रांचेस बड़े हैं, बहुत सारे COLLEGE में सीट्स बड़े हैं, जैसे आपको पता है वीआईटी बहुत कुछ बड़ा है, है ना, बहुत सारे एआईएसएमएस में सीट बड़े हैं, या फिर आपको पता है एमआईटी में ब्रांचेस बड़ी है, राइट, एमआईटी आलंदी में, या फिर आप मुंबई की बात करो ठाकुर का तो एक नया COLLEGE ही आ गया, या फिर आप, अ, सेंट फ्रांसिस की बात करो तो वहां पे भी कुछ नई ब्रांचेस आई है, इंटेक बढ़ा है, तो काफी जगहों पे इंटेक बढ़ा है, काफी जगह ब्रांचेस बढ़ी है, which is a good news, जो कि अच्छी बात है, है ना, जिस कारण ये इफेक्ट कम हो जाएगा। मतलब ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है अगर आप लकी हो कि जो लास्ट ईयर जो मिलना चाहिए था वही मिल जाएगा, लेकिन हमें तो भाई सेफ साइड चलना है, है ना, राइट। तो ये इफेक्ट डिक्रीज भी हो जाएगा जो हम देख रहे थे, है ना, कि भाई इन्फ्लेट हो गया रैंक, अब क्या होगा, मुझे COLLEGE मिलेगा नहीं मिलेगा, है ना, ये सारी चीजें जो चल रही थी उसे बस कंक्लूड करते हुए कह दूं कि यार जो मैंने डेटा बताया ना उस पर एक्ट करो। और क्या एक्शन लेना है आपको, आपकी COLLEGE लिस्ट को थोड़ी बड़ी करो।
आप अगर सोच रहे थे कि यार इसी COLLEGE तक मिल रहा है, फिर भी उसके नीचे के दो तीन COLLEGE डालो सेफ साइड में। आप ये मत सोचो यहीं तक मिल रहा है तो यहीं तक college list रखूंगा, नहीं, उसके नीचे के एक दो COLLEGE भी आपको डालने हैं। और हाँ, कुछ ब्रांचेस भी ऐड कर लो। अगर C S I T, C S I T तो सिर्फ सी एस आई टी पे स्टिक मत करो, ई एन टी सी ले लो। अगर ई एन टी सी भी सोच रहे हो तो इलेक्ट्रॉनिक्स को भी ऐड कर लो, इलेक्ट्रॉनिक्स भी सोच रहे हो तो और कोई ब्रांच ऐड करनी कर लो, right. Try to have more options in your list, क्योंकि मैं यही कहूंगा फर्स्ट राउंड में COLLEGE पाना है, करके दिखाना है। फर्स्ट राउंड में जो भी COLLEGE मिलेगा मिलना चाहिए, फिर बेटरमेंट के थ्रू आगे बढ़ते जाएंगे और पॉजिटिव चेंजेस लाते रहेंगे। लेकिन फर्स्ट राउंड में हाथ खाली नहीं आने चाहिए, ये मेक श्योर करना हमारा काम है, ठीक है। चलिए, तो इसके साथ है ना आज के सेशन में I am sure आप समझ रहे होंगे Provisional Merit List का क्या एनालिसिस है, डिटेल में बताया मैंने आपको। कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो, अगर आप कहीं से हमारे साथ ज्वाइन करना चाहो तो ये वेबसाइट नंबर सारे हैं हमारे, ठीक है। तो अच्छा COLLEGE पाना है, करके दिखाना है। ऑल द बेस्ट बच्चों, थैंक यू।